तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे AutoCAD फाइल को PDF फाइल में कन्वर्ट कर सकते हो। मतलब जो AutoCAD का जो फाइल होता है वो होता है भैया हमारा DWG फॉर्मेट में, और आपको कन्वर्ट करना है PDF फाइल में। तो सिंपल इसको कन्वर्ट करने का एकदम सिंपल सा तरीका है, आपको कोई ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। सिंपल आपको करना क्या है, अपने इस फाइल को ओपन कर लेना है AutoCAD में। और इस समय जो मैं AutoCAD का वर्जन यूज कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ 2022। और आपको मैं बता दूँ कि हर वर्जन में आपको इसी प्रकार से PDF फाइल में कन्वर्ट करना है। आपको कोई भी वर्जन हो, 13 हो, 7 हो, 8 हो, 10 हो, कोई भी होगा, सब में आप इसी प्रकार से इसको कन्वर्ट कर सकते हो। तो सिंपल इसको कन्वर्ट करने के लिए आपको अपने फाइल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड में आपको simply control plus P, control plus P, control के साथ पी, उसके बाद आपको प्रेस करना है। जैसे आप यहाँ पे प्रेस कर देते हो तो आपको यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन खुल जाएगा। अब आप कहोगे प्रिंट का ऑप्शन क्यों खोले हो भाई, तो सिंपली जब तक आप प्रिंट का ऑप्शन नहीं खोलोगे आप कन्वर्ट नहीं कर सकते। सिंपल उसके बाद पी करने के बाद यहाँ पे आपको प्रिंटर का नाम अपना सेलेक्ट करना है। तो प्रिंटर का नाम ना सेलेक्ट करके आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे DWG to PDF। Simple आपको यहाँ पे ये सेलेक्ट करना है DWG to PDF file, आपको सिंपल इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे दूसरे नंबर पे आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि यहाँ पे जो आप यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सेंटर द प्लॉट, तो आपको सिंपल इस पे क्लिक होना चाहिए। यहाँ पे क्लिक होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसको क्लिक नहीं रखते हो तो आपका जो प्लॉट होगा, जो आपने ड्राइंग बना रखी है, वो ड्राइंग कटने लगेगी, आपके पेज से बाहर जाने लगेगी। सिंपल उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है प्लॉट का, और प्लॉट में यहाँ पे आपको मिलता है डिस्प्ले। आपको सिंपल विंडो का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपको इस विंडो पे क्लिक करना है। जैसे आप विंडो पे क्लिक कर देते हो तो आपका जो ड्राइंग होगा इस समय कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा। आपने अगर फॉर्मेट में लगा रखा होगा तो ठीक ठीक, अगर आपने फॉर्मेट में नहीं लगा रखा है तो कुछ इस प्रकार से दिख रहा होगा। अगर आपका फाइल फॉर्मेट में लगा रखा है तो आपको ठीक ठीक, अगर नहीं लगा रखा है तो आपको करना क्या है, सिंपल एक बार यहाँ पे क्लिक करना है ऊपर, और सेम और सेम एकदम वैसे ही ए फोर साइज के हिसाब से आपको सिंपली इसी को ला करके आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है। थोड़ा सा दूर क्लिक करेंगे तो आपका जो पूरा फॉर्मेट है, जो भी आपका पूरा ड्राइंग है, वो पूरा आपस में कैप्चर हो जाएगा और ये आ जाएगा। अब यहाँ पे करने के बाद आपको सिंपली पोर्ट्रेट में करना है, ये लैंडस्केप है, पोर्ट्रेट करोगे तो ये फुल हो जाएगा। अगर इसको लैंडस्केप पे रखते हो तो ये देखिए छोटा आ रहा है। सिंपल आपको पोर्ट्रेट में क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ से प्रीव्यू करके एक बार देखना है। सिंपल जो मेरा फाइल था वो हमारा बन चुका है और यहाँ पे देखिए एकदम PDF में हो चुका है। अब आपको एक बार इसकी बटन को क्लिक करना है। इसकी बटन को क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से ओके बटन को प्रेस करना है। ओके को क्लिक करते हो और जहाँ भी आपको सेव करना है आप सिंपली उसको सेव कर सकते हो। मैं अगर चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे सेव करूँ या मैं चाहता हूँ उसको डाउनलोड में सेव करूँ तो मैं सिंपल यहाँ से फाइल और यहाँ पे फाइल का नाम दे देता हूँ सिंपल। उसके बाद मैं यहाँ से करूँगा इसको सेव। अब देखिए मेरा जो फाइल है वो यहाँ पे सेव हो चुका है। तो सेम आपको इसी प्रकार से सेव करना है और इसका जो फॉर्मेट है आप देख सकते हो यहाँ पे PDF हो चुका है और आप अब किसी को भी शेयर कर सकते हो और PDF में इसको बना सकते हो। तो बस यही तरीका था AutoCAD फाइल को PDF में चेंज करने का। अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।